कामेसु मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं समादियामि।
कामेसु मिच्छचरविरमणि सिक्खापदं।
Dhammapada गाथा नंबर कथा नंबर अट्ठावन और उनसठ दोनों ही की जो कथा है वो एक है, गाथा इसमें दो है, दोनों जुड़ी हुई है। सावित्री का जो जैतवन है, यानी सावित्री के अंदर दो मित्र रहते थे, एक का नाम था श्री गुप्त और एक का नाम था गृह दिन। श्री माने तो मुख्य होता है हेड माने, और गुप्त माने जो होता है संरक्षक या गार्डेड जो काम करता है, और ग्रह दिन का मतलब है जो ग्रह देता है, घर देता है। ग्रह दिन का मतलब ग्रह दिन है। दोनों ही मित्र बहुत ज्यादा आपस में घनिष्ठ थे और वाद विवाद चर्चा जो जीवन और जो अज अत अध्ययन होता है यानी स्वयं का अध्ययन होता है उसके बारे में करते रहते थे। शरीर कैसे काम करता है, हम कैसे आगे बढ़ते हैं, दुख कैसे आता है, सुख कैसे आता है, इस पर वो इनिशियल चर्चा जितनी जानकारी सुनते थे वो करते थे। जो श्री गुप्त है, श्री गुप्त बुद्ध की जो फिलॉसफी है उससे बड़ा प्रभावित है, और जो ग्रह दिन्ना है, ग्रह दिन्ना जो निगठनाथ हैं, निगठ ग्रंथि हैं, उनसे बड़ा प्रभावित है। दोनों में आपस में चर्चा होती रहती है कि वहां क्या कहते हैं, यहां क्या कहते हैं। तो जो ग्रह दिन्ना होता है, ग्रह दिन्ना वो कहता है कि हम आपस में एक दूसरे के जो भिक्खु हैं या मंक्स हैं या जो जानकार हैं उनको बुलाते हैं। तो सबसे पहले जो ग्रह दिन्ना है वो निगठनाथों को बुलाता है। निगठनाथ वहां आते हैं, उनके लिए भोजन दिया जाता है। भोजन के उपरांत वाद विवाद धम्म की चर्चा आरंभ होती है। दोनों मिलकर प्रश्न करते हैं। प्रश्न करने में जो निगठनाथ हैं वो सही प्रश्नों का जवाब नहीं दे पाते और जब तर्क नहीं आते तो आदमी चिल्लाना शुरू कर देता है। तो वो वहां वाद विवाद होता है और वहां जो वातावरण है पूरा अंगारे में यानी गर्म हो जाता है वातावरण, और सभी लोगों को उसकी गर्मी महसूस होती है। और वो जो वाद विवाद वाला यानी तर्क और ज्ञान और विज्ञान वाला जो जितना भी जानकारी थी वो वहां खराब होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि वहां का वातावरण बहुत दूषित और खराब हो जाता है। इस तरह से वो सभा फेल हो जाती है। फिर अगली बार जो श्री गुप्त होता है, श्री गुप्त जो भिक्खु हैं और भगवान बुद्ध हैं उनको आमंत्रित करता है। श्री गुप्त के आमंत्रण पे भगवान देखते हैं कि श्री गुप्त और ग्रह दिन्ना में दोनों में ही तर्क ज्ञान बहुत ज्यादा है, और जिसमें तर्क ज्ञान होता है वो आगे बढ़ सकता है, सोतापन्न हो सकता है। ऐसा जानकर वो उनके भोजन के निमंत्रण को स्वीकार कर लेते हैं और उचित समय पर वहां पहुंचते हैं। वहां पहले भोजन दान होता है, खाना होता है, उसके बाद में फिर धम्म का दान होता है। धम्म दान होता है तो चूंकि पहले से वातावरण बड़ा गर्म होता है, जो पहली मीटिंग होती है, जो पहली सभा होती है, तो वहीं से आरंभ होता है, यानी गर्मी से ही सारा आरंभ होता है। वो अपने सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल जो ग्रह दिन्ना होता है और जो और लोग बैठे होते हैं वो देते हैं। भगवान बहुत शांति से और बहुत शीतलता से और बहुत सौम्य तरीके से सारे सवालों के जवाब देते हैं। जैसे जैसे वो जवाब देते जाते हैं वैसे वैसे सारा वातावरण बड़ा ठंडा और बड़ा शांतिप्रिय होता जाता है, सबको बड़ा प्यारा और मनोहरकारी लगता है। आखिर में सब लोग शांत हो जाते हैं, संतुष्ट हो जाते हैं कि भगवान बुद्ध ने और उनके भिक्षु संघ ने सारे जवाब बिल्कुल ठीक दिए हैं और कहीं उन्होंने कोई वाद विवाद भी नहीं किया। इस तरह जो ग्रह दिन्ना होता है और जो श्रीगुप्त होता है, दोनों ही धम्म की शरण में चले जाते हैं और धम्म को ग्रहण करने के लिए अपनी स्तुति, अपनी सहमति देते हैं। तब भगवान बुद्ध ने ये गाथा कही जो गाथा नंबर अट्ठावन और उनसठ है। यथा संकारट्ठानिस्मिन् उज्झितस्मिन् महापथे पदुम्मं तत्थ जायेत शुचिगंधं मनोरमं। यथा संखारट्ठानिस्मिन्, यथा संखारट्ठानिस्मिन् का मतलब है यथा माने जैसे, संकार जो बोलते हैं वो बोलते हैं कूड़े को, संखारट्ठान, संखारट्ठान का मतलब है कि जहां कूड़ा करकट इकट्ठा किया जाता है। संखारट्ठान इसमें का मतलब है कूड़े, जहां कूड़ा होता है कूड़े के ढेर में। उज्झितस्मिन् महापथे, उज्झित माने जो होता है फेंका हुआ होता है, उज्झित माने के ढेर में फेंका हुआ। महापथे, महापथे का मतलब बड़े रास्ते, यानी कोई रास्ता जो बड़ा है, चौड़ा है, जहां बहुत लोग आते जाते हैं, उसके कूड़े के ढेर में फेंका हुआ। पदुमंग तथ तत्थ जायत, पदुम जो होता है वो बोलते हैं पदम और पदुम। पदम जो होता है वो होता है कमल, और तथ्य का मतलब होता है उस स्थान पर वहां। जायत का मतलब होता है, जायती माने होता है उत्पन्न होना, पैदा होना, जायती, और अगर हो चुका है तो उसको जायत बोलते हैं। पदुम तथत जायती यानी वहां कमल पैदा होता है। शुचि गंधगं मनोरमं, शुचि गंध, शुचि माने पवित्र गंध वाला, मनोरमं माने मनोरम जो मन को आकर्षक लगता है, यानी कि किसी बड़े रास्ते पर जो कूड़ा करकट फेंका हुआ है उस कूड़े करकट में कमल पैदा हो जाता है जो बहुत ही अच्छी गंध का है और जो बहुत ही अच्छा लगता है, मनोरम लगता है। फिर वो दूसरी गाथा में कहते हैं एवं सकार भूतेषु, एवं संकार भूतेषु। एवं माने इसी प्रकार, संकार भूतेषु, संकार माने हो गया ढेर और भूतेषु माने प्राणियों का, यानी प्राणियों के ढेर में। प्राणियों का ढेर का मतलब जो ये भीड़ है संसार में। अंधभूते पुथुज्जने, अंधभूते, अंधभूते का मतलब है जो अंधे हैं, समझदार नहीं है, देखते नहीं है कि दुनिया कैसे चलती है, शरीर कैसे चलता है, मन कैसे काम करता है, पाप कैसे आता है, पाप कैसे जाता है, अच्छे कर्म कैसे हमें लाभ देते हैं, कैसे नहीं देते हैं, उनको अंधभूते कहा है। भूते माने जो जितने प्राणी हैं उनको भूत करके बोला गया है, भूते हो गए, अंधभूते। पुथुजने, पुथुजने का मतलब है जिनकी जानकारी, ऐसे लोग जिनकी जानकारी नीचे के स्तर की है, कम है। अति रोचती पैयाए, अति रोचती पैयाए का मतलब है अति रोचक होता है, यानी बहुत अच्छा लगता है। पैया वाला यानी कौन है पैया से, पैया का मतलब पैया से। सम्मा संबुद्ध सावको, सम्मा संबुद्ध का जो शिष्य है, सावक है, वो अपनी पैया से बहुत अच्छा लगता है उन लोगों में जो अकल से, जो शरीर से, जो दिमाग से बहुत छोटा सोचते हैं, प्रज्ञा को नहीं देखते, दुख को नहीं समझते, पाप को नहीं समझते, ऐसे लोगों के ढेर में वो सबसे अच्छा लगता है। यानी कि ये जो दो कथाएं हैं, इनका जो अगर हम मतलब निकालेंगे तो वो इस प्रकार है कि जैसे कूड़े का कोई ढेर किसी रास्ते पे पड़ा हुआ होता है और वहां पे कोई कमल पैदा हो जाता है जो कि बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छी उसकी गंध लगती है, बहुत अच्छा मनोरम होता है। उसी तरह से जो ऐसे लोग हैं जो पाप और पुण्य को नहीं समझते और पाप ही पाप काम किए जा रहे हैं, उनमें अगर कोई सम्मा संबुद्ध का, भगवान बुद्ध का कोई सावक है तो वो अपनी प्रज्ञा से बहुत अच्छा उनमें लगता है। ये जो कथा मैंने आपको सुनाई थी जिसमें श्री गुप्त और ग्रह दिन की जो कथा है, जिसमें वाद विवाद होता है, इसमें एक बात आप खास ध्यान देंगे कि जब निकटनाथ आते हैं और वहां पर वाद विवाद करते हैं और सवालों का जवाब नहीं दे पाते हैं, तो सबसे पहले वो, क्योंकि तर्क उनके पास है नहीं, तो सबसे पहले वो जोर जोर से चिल्लाना शुरू करते हैं या मिसगाइड करना शुरू करते हैं, या उनका जो समूह और जो ग्रुप है वो सारा ग्रुप उस बात पर अड़ा रहता है जो बात एक कहता है। वो ग्रुप बना के, समूह बना के गलत बात को प्रेशराइज करके सही करने की कोशिश करते हैं। जब वो इसमें भी फेल हो जाते हैं क्यों, और लोग कहते हैं कि जो आपने बात कही है वो तर्कसंगत नहीं है, वो खरी नहीं उतर रही है, तो फिर वो और ज्यादा उग्र होते हैं और गाली गलौज पे आ जाते हैं, यहां तक कि वो मारपीट पे भी आ जाते हैं। इस पूरे माहौल से एक गर्मी पैदा होती है, एक अंगारे पैदा होते हैं जो चारों तरफ के वातावरण को जलाते हैं और सब में आग पैदा कर देते हैं। भगवान बुद्ध जो आते हैं वो अपनी बात तर्क से कहते हैं, जिससे एक वर्षा होती है, एक शांति होती है और सारा वातावरण शांत हो जाता है। ये तब भी चलता था और ये आज भी चलता है। आज भी जिस व्यक्ति के पास में तर्क नहीं होगा वो या बोलेगा नहीं, या बोलेगा तो बहुत जोर जोर से बोलेगा, या अपने दो चार साथी अपने जैसे इकट्ठे कर लेगा जो बिल्कुल उसके आ, अंधे विश्वासी होंगे, उनको कहेगा कि ये सामने वाला मुझसे तर्क वितर्क करता है, आप जोर जोर से चिल्लाओ और मेरी बात पे यस करो। इसके अलावा अगर कोई बात उसको बार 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 कही जाए तो वहां गाली गलौज पे आ जाएगा, या वो मार पिटाई पे आ जाएगा, या वो दंगा कराने की स्थिति में आ जाएगा। मगर बिना तर्क वाला अगर तर्क की शक्ति के आगे बोलता है, कहता है, तो यही परिणाम हमेशा पूरी दुनिया में आते हैं। इसलिए अगर आपको लगता है कि कहीं कोई व्यक्ति वाद विवाद में चिल्ला रहा है या उसके कुछ साथी चिल्ला रहे हैं, तो वो साथी सारे ही उसकी तरह करप्ट हो चुके हैं, वो सारा ही वातावरण खत्म हो चुका है, वहां आग ही आग है और उस जगह से हट जाना चाहिए। वहां तर्क वितर्क नहीं करना चाहिए, क्योंकि वहां तर्क के बदले में तर्क ना होके कुतर्क आ रहा है और कुतर्क से गर्मी पैदा होती है, आग पैदा होती है, द्वेष पैदा होता है, गाली गलौज पैदा होती है, मार पिटाई होती है, हत्याएं और कत्ल होते हैं। ये सारी बातों से बचने के लिए वहां से तुरंत हट जाना चाहिए। ऐसा मैंने एक बार एक सुना था कि जब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको मोहम्मद साहब बोलते हैं अरब के अंदर, कि कोई उनको अपने झगड़े में लेके गया, कह रहा मेरा उससे वाद विवाद है, आप मेरा वाद विवाद शांत करा दीजिए क्योंकि आप तो अमीन हैं और आपकी सब बात मानते हैं और मेरा झगड़ा खत्म हो जाएगा। तो जब वो वहां झगड़े में शांत कराने के लिए वहां गए तो वहां देखा कि दोनों पार्टियां बहुत जोर जोर से लड़ रही हैं और बड़ी एक दूसरे को गाली गलौज कर रही हैं। तो वहां से जो मोहम्मद साहब थे वो चुपचाप वहां से निकल आए। तो जो व्यक्ति उनको लेके गया था वो उनके पास कहा और उसने कहा कि वहां झगड़ा हो रहा था और आप तो चुपचाप निकल आए। तो उन्होंने कहा बाबा आपने देखा नहीं, वहां तो जितने भी फरिश्ते थे वो सारे चले गए, वहां एक भी फरिश्ता नहीं था, वहां तो जितने भी थे सा, सारे के सारे वो सब वो लोग बचे जो फरिश्तों के दुश्मन होते हैं। तो उन्होंने कहा जी मैं समझा नहीं। तो उन्होंने कहा कि भाई वहां जो आप आग उगल रहे थे और लड़ रहे थे, उससे जो अच्छी तरंगें थी, जो अच्छी भावना थी, वो तो सब चली गई वहां से, वहां अच्छाई तो कुछ थी नहीं। तो मैंने सोचा कि यहां बात बनेगी नहीं, तो मैं भी वहां से निकल आया। ये बात तब भी, ये बात अब भी और ये बात बाद में भी रहेगी कि जिसके पास तर्क नहीं होंगे वो हमेशा लड़ेगा, वो हमेशा करप्शन करेगा, वो हमेशा पापियों को इकट्ठा करेगा, वो एक मेजोरिटी इकट्ठा करेगा, पापी लोगों की, करप्ट लोगों की, कंफ्यूज लोगों की लड़ाई करेगा, झगड़ा करेगा, मगर कभी बात नहीं करेगा, मुद्दे को भटकाएगा, क्योंकि उसे बात करना आता नहीं है और उसके दिल में और उसके मन में चोर है। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranang gacchami.
Buddham saranang gacchami.
Dhammam saranang gacchami.
Dhammam saranang gacchami.
Sangham saranang gacchami.
Sangham saranang gacchami.
Dutiyampi Buddham saranang gacchami.
Dutiyampi Buddham saranang gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranang gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranang gacchami.
Dutiyampi Sangham saranang gacchami.
Dutiyampi Sangham saranang gacchami.
Tatiyampi Buddham saranang gacchami.
Tatiyampi Buddham saranang gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranang gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranang gacchami.
Tatiyampi Sangham saranang gacchami.
Tatiyampi Sangham saranang gacchami.
Sadhu, sadhu, sadhu.